जाजी नेंद्र बंधू स्वागत है आप सभी का हमारे इस बेहत ही खास प्रस्तुती में जहां हम आपको प्रति दिन संत शिरोमणी आचार्य भगवन श्रीक सोवाट विद्या सागर जी महाराज के मंगल दर्शन का स्वभाग्य प्राप्त कराते हैं। चैनल के माध्यम से सीधे आपको दर्शन कराते हैं आचार्य प्रफु के। जुका रहे अपना माधा जिनके जीवन की हर चर्या वन पड़ी स्वयम ही नवगा था जैनागम का ऐसाई भगवन खलस जो विगिराते हैं गली गली जिनके दर्शन को पाकर के खिलती मुर्जाई हिदय कली। ओम्रुमा श्टोत्र सजनाकम सुर्शण संन्य महा पर वे आजै डिस्रेष्त गुरु अरविध्या सागरमणी Avengers अत्र आउतर आउतर समो शट्थि आवाहन नम् जय हो जय हो जय हो अत्रों तिश्टि छाठाती सापनम जय हो जय हो जय हो अत्रभव सन्लीदों भववस सन्लीदी करणम तुमको पल पल मैं निहारू दिल में बसालू तिरी आरती उतारू डाले रहू तिरे चरणों में डेरा यूं बीत जाए जीवन मेरा हर सांस में हो सुमिरन तेरा यूं बीत जाए जीवन मेरा तेरी पुजा करते बीते साज सबेरा हर सांस में हो सुमिरन तेरा यूं बीत जाए जीवन मेरा सांसारिक विसियों में पढ़कर मैंने अपने को मरमाया इसकी वैतरणी से अब तक पार नहीं पाया तो विद्या सिंदु की जलकन से बाव कालुष दोने आया हूं आचाई पलमेष्टी गुर्वय विद्या साग्रे फ्यो नमाहा जन में जराव रित्तु विनास नायो जलम्रुपा में इस्वाहा क्रेदु अनल में जल जल कर अपना सर्वस्त लुटाया है निज सांत सरूप न जान सका जीवन भरे से बुलाया है चन्दन समसी तलता पाने अब शरण आपकी आया हूं संसार ताप मिट जाए मिरा जय बंद काटने आया हूं ओम्रुमस्टुता सज नागमसु सण सैय महा परवे युग प्रवर्ता काचारि परमेष्टिन विद्या साग्रे फ्यो नमाहा संसार ताप विनास नायो चन्दनम्रुमा मिरी स्वाहा जड तो नहीं मैंने जड समझा नहीं अच्छै निद को पहचाना मेरा अपने तो के वल सपने थे ब्रह्म और जगत का बठकाना चरणों में अरपित अक्षत हैं अक्षै पद मुझको मिल जावें दवग्यान करण की किरणों से यह धिर्दै कमल भी खिल जावें ओम रूमा श्रोलता सजनाकम सु सर्ण से यह महा परवें युग प्रवर्ता काताई परमेश्टी गुरुवै विद्या सागरे भ्यो नमहा संसारताप विनासना अक्षै परप्राप्ताई अक्षै तार्म भावे दी स्वाला इन विशय भूग की मदिरापी मैं बना सदा सेमत वाला स्ना को त्रप्त करें जितनी उतनी बढ़ती इचा ज्वाला मैं काम भाव वित्तन से मन सु मन चराने आया हू यह मदन बिजेता बन नसके यह भाव हिदय में लाया हू ओ मुरु मस्टोता सजनागम स्विस्वाण सेमाह पर्वे युक्रवर्ता काचारी पर्मेष्टिन काचारी विद्या सागरे फ्योना महा काम भाण भी धन्स नायो पुश्पम नुर्भा में गे स्वाव भिष्च धारोग की व्यताकता बौबाव में कहता आया हूं अति भक्ष अभक्ष भके फिर भी मनत्रप्त नहीं कर पाया हूं नई वेदिस्मर्पित करके मैं तृष्णा की भूख मिटाऊंगा अब और अधिक ना भटक सकूं यह अंतर बोद जगाऊंगा जिस दिन गुरु जी तेरा दरिशन होगा उस दिन सफल मेरा जीवन होगा मुहांद कार से व्याक लो निज को नहीं मैंने पहचाना मैं राग देश में लित रहा इस हाथ रहा बस पच्चताना यह दीदिस्मर्पित है मुनिवर्ण मेरा तम दूर भगा देना तुम ग्यांगा जान दीप की बाती से ममवंतर दीप जला देना ओम्रु मस्टोतर सजनागम से सणु सज्य महापर्वे युक्त्रवर्त काचाई परमेश्टिन गुरु अर्वित्या साग्रेप्यो नमा मौहांदिकार विनासनायो देपम्रवामिदी स्वावाव इन अशुब कर्म ने घीरा है मैंने अब तक यह माना था बस पाप कर्म तज पुन्नी कर्म को चाह रहा अपना ना था शुब अशुब कर्म सब्रिकुतले मैंने जलाने आया हूँ इसे लिए इतना चनों में दूप चनाने आया हूँ मैंने आज मिटा डाला मैं चिदानन्द में लीन रहूँ पूर्णा का यह फल पाना है पाना था जिसके द्वारा वैटा मुझे टिकाना है अम्रू मस्टोता सजिना गमसर सणिया महा परिश्ग प्रवर्ता काथ्या परमेश्टिन गुरुवर्विद्या साग्रेव्यों नमाहा लोक्ष पलप्राव्ताय प्लम्रवामेदे स्वाहा जदके वैभाव को पांकर में इस दिने सा अलमत रहा चारों गत्यों की ठोको काने में ही अभ्यास्ति रहा मेरा परिशे क्या नाता है कैसे अनर्गप्द पाजाओ यह अरुन भाव ना भाता है गुरु नाम जपने से नव जीवन मिलता है अंतश के कौने में इक दीपक जलता है गुरु नाम जपने से नव जीवन मिलता है ओ गुरु नाम जपने से नव जपने से नव महा पर्वे अचारी पर्मेश्ट यू प्रभर्तक विद्या सागरे भ्योन महा अनर्पत्राप्त्ये जै महाला पूर्ण अर्ग्यम निर्वा पामी नदिया जाती है मिलती है सागर से कोई बंगालुप सार पोँच जाता है कोई अर्वी साउद पोँच जाता है कोई हिंदी महा सागर पोँच जाता है किन्थु नदिया कभी पाहाण की ओर नेवड़। सागर तो जाएं नहीं सकता है लेकर नदिया पाहाण चड़ जाएं चड़ने के नाम से दुनिया घवरात जाती है चलने के नाम से भी घवराती है फिर भी पैरों के माद्दम से चड़ना जो होता है थोड़े से साहस की आवस्तेक्ता पड़ती है कब चड़ते हैं नसेनी चड़ते हैं नसेनी मिल जाती है तो चड़ना आसान हो जाता है कभी कभी नसेनी नहीं मिल जाती किन्तु सीधा चड़ना पड़ता है तो उसके लिए सुविधा घुमा करके रास्ता लिया जाता है कभी पाड़ चड़े हैं के नहीं आप लों पहले बड़े बाबा के यहां जाते तो उसी प्रकारण में वहां भब भी घुमा करके आसान इसे पूंच जाते संसार में घूमना पड़ता है और इसमें भी घूमना पड़ता है यह परिक्रमा क्रम कहला था सागर वाले आये हैं साथ में सागर को भी ले आये हम ने पहुंचाया था दो साल पूर में अभी तो यही प्रोग्राम हो जाएं आपर अभी चात्रमास की बात नहीं करना है यह लोग फोड़े में संतुष्ट नहीं होते अब क्या करें महाराज ने इस समय भेजा है तो यह पक्का है टात्रमास तो यहां हो ना ही नहीं पहले ही आप लोग सहर्वागी बन गए है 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 यह नहीं की बात तो पूछ लेते लेकिन योग ऐसा ही हुआ कि वहां पर सब कुछ कारिक नहीं हो है लेकिर चात्रमास के समय पर कोई ने कोई इस दंग से अड़स ने आप तो हमने का भे सीधा आपको इधर हुदर की बात नहीं सुनते हुए कुंडलपुर के पास चले जाओ वहां पर कोई भी है ने तो बड़े वाबा कि या चात्रमास होना है अभी किष्यू को कहो ने उनको फेज दिया कुंडलपुर में चात्रमास होना है दुमारा उनका नमबर वही पर आगय सागर में किसी योग से उस समय में यह कोई ने कोई ऐसा अर्चन आ गया तो शीदा सीदा बीना बारा है शांतिनात भगवान के पास जाना है उस समय में भी सागर को बहुत अखरा था खरा था वह इसलिए अखरा था उसके सामने कोई किसी का चलता ने एक बार तुम्हाराज करवाओं हमने आप लोंगे तरब से भी प्रयास किया है लेकिन आपका बन नहीं रातों में क्या करों आप ही चलो हम भी गये थे भोपाल की ओसे यहीं से गये थे हो जाये तु देख ले तो होने की संभावना हो रहे थे का आड़त जिन तो रुके वाँ पर तो ग्रंट भी चादू कर दे हमने हो ग्रंट का उप्यों करो अब लोगों ने समझा कि आप तो महाराज ग्रंथ वा अब एशी वर्षा होना पहले शे प्रारणव हो गए बाकी सब को चीक था जहां पड़े लोग स्रावक लोग रहते थे उस समय गोडों से भी उपर पानी भरने लगा सागरवालों अब एशी थित्य भी क्या करें चोखे में प्रविष करने के लिए भराज प्रविष कर लिजे प्रविष का द्वार कु मिले कम जे कम बहुत कोशे करके इन लोग ने इस दंग से साड़ महां पर लेकर गए किन्तु वर्षा रुखी नहीं पानी बढ़ता गया और नगर निगम के तरफ से जो विशेश रूप से बवस्ता होना चाहिए थी वो भी इस समय नहीं हो सकते गर्मिक समय के बात थी यह लोग जो जो हो जाएगा सब क्या हो जाएगा चात्रमा सो जाएगा हमरा भी महां से सीधा भूबाल की ओर चले गए थी वो भी रुख गया तील वर्ष लगा तार यह अर्चन आ गया हमने का इसे कर्म है कभी कभी कहते हैं दाने दाने पर कि खाने बालुक नाम कि दाता का नाम रेता है तो इसका अर्थ यह सागर का दाना हम लोगों के लिए नहीं था चार वर्ष अब कि बार तीसरी वाद इनको का कुछ कहना नहीं महावीर जिंति से प्रारम करो कि योग ऐसा मिला उस सर्मय में भी विग्णानी वाला था लिखिन वट टल गया जब चात्रमास विलकुल निकट आ गया सागरवल सोचते हैं कि अब तो लगभग पक्का बहुत आनन्द के साथ वह चारे सारे सारे दिन निकल गए और चात्रमास की घड़ी आ गए इन लोगों की एक मांग थी पहले शुरुवाद से भाग्योदय में हमारा चात्रमास से शिपकार हुआ था महावीर जिंति के सारे दियुवाद से शिपकार हुआ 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 है